सब लोग मेरे तरफ से नमस्कार। मैं आज आने वाला था आपके प्रोग्राम में, लेकिन क्योंकि यहाँ में तूफान बहुत ख़राब तरीके से आया है, बारिश बहुत ख़राब तरीके से आया है, इसके लिए सब इंडिगो फ्लाइट्स जो अगरतला पहुंचने वाले थे यहाँ से, वो कैंसिल्ड हो चुके हैं। मैं कल सवेरे पहुंच जाऊंगा सूरमा कैंपेन करने के लिए। मैं आप सबको सिर्फ एक ही बात बोलना चाहता हूं कि आपने सब पार्टी को चांस दिया है। आपने कम्युनिस्ट को चांस दिया, आपने कांग्रेस को चांस दिया, आपने बीजेपी को चांस दिया। तिपरा मोथा आपका लोकल पार्टी है, आपका TRIPURA का पार्टी है। हम लोग सब जगह में बोलते हैं कि आत्मनिर्भर होना चाहिए, लेकिन हमने कभी भी अपने राज्य में, अपने राज्य के लोगों के ऊपर विश्वास नहीं किया और हमेशा अपना भविष्य दिल्ली के दो तीन लीडर के हाथ में छोड़ दिया। ये आने वाला सुरमा इलेक्शन, ये सिर्फ एक इलेक्शन ही नहीं, ये एक ऐसा चुनाव है जहां में हमने सत्तर साल के बाद एक ऐसा कैंडिडेट दिया है जो एससी कम्युनिटी से है, हिंदुस्तानी कम्युनिटी से है, और एक ऐसा कैंडिडेट जो दस हजार तीन सौ तेईस टीचर से है। ये कैंडिडेट अपना बाबूराम सतनामी, मैं चाहता हूं कि ये सूरमा से इलेक्शन जीते और जाकर असेंबली में अपने हिंदुस्तानी लोगों के बारे, अपने एससी लोगों के बारे, अपने तिपरासा के बारे, अपने दस हजार तीन सौ तेईस टीचर के बारे असेंबली में और हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशनल डिमांड है उसको असेंबली में जाकर उठाए। बहुत हो गया है मेरे दोस्त, बहुत हो गया है। अब टाइम आया है कि हम सिस्टम को चेंज करें और सिस्टम को सिर्फ अकेला बुबागरा चेंज नहीं कर सकता है। सिस्टम को आप चेंज कर सकते हैं। आप कैसे चेंज कर सकते हैं? जब आप अपने ही लोगों के ऊपर विश्वास करोगे, आप ऐसा राजनीति करोगे जिसमें हम धर्म नहीं देखते हैं, हम नहीं देखते हैं कि मुसलमान कौन है, हिंदू कौन है, क्रिश्चियन कौन है, बुद्धिस्ट कौन है। हम नहीं देखते हैं कि यहां में रास्ता क्यों नहीं आया जब अगरतला में रास्ता है, यहां में बिजली क्यों नहीं आता जब अगरतला में, उदयपुर में बिजली आता है, यहां में स्कूल क्यों बंद रहता है लेकिन अगरतला में स्कूल के स्कूल पूरा रहता है। TRIPURA ठीक तरीके से डेवलप नहीं हो रहा है और इसको डेवलप करने के लिए आपको अब दिल्ली का बात कम और अपना दिल का बात सुनना पड़ेगा।
मेरा परिवार ने आज तक कोई भी जाति को नफरत नहीं किया है। हमने सबको इज्जत दिया है और आने वाले दिन में भी हम सबको इज्जत देंगे, लेकिन सम्मान से। हम अपना कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार जानते हैं और हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। बहुत लोगों ने कहा है ये लाल मोथा है, बहुत लोगों ने कहा है कि ये मोथा नहीं जीतेगा। मैं उन लोगों को बोलना चाहता हूं, ये जो अनारस है, ये ना चाइना का है, ना नागपुर का है, ना दिल्ली का है, ना बंगाल का है। ये जो अनारस है, ये 100% लोकल TRIPURA का है। आप लोग इस बार डरो मत, आगे निकलो और Tipra Motha के उम्मीदवार को वोट करो। कल मैं वापस सूरमा आ रहा हूं और मैं 5-6 दिन सूरमा में ही बैठा रहूंगा। मैं माफी मांगता हूं क्योंकि बारिश बहुत था, तूफान बहुत जोर से आया था, इसके लिए प्लेन को कैंसिल किया गया, लेकिन मैं कल सूरमा आ रहा हूं और आप सबसे मैं मिलूंगा। Belaino hambai, khulumkha, धन्यवाद।